हेलो एवरीवन, क्या आपको भी मेरी तरह ब्लॉगिंग करने का शौक़ है और आप सोचते हैं कि आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आती, बाहर से बहुत सारा साउंड आता है, ऐसे में क्या किया जाए? आज मैं आपके लिए ना बहुत ही बढ़िया सा माइक का review लेके आई हूँ। पहले मैं भी ब्लॉगिंग करती थी ना तो बहुत ज़्यादा साउंड आता था बाहर से। अगर अगर मैं आउटडोर शूट करती थी तो इतना ज़्यादा नॉइस आता था कि मैं परेशान हो जाती थी। अगर मैं इंडोर शूट करती थी तो यार फ़ैन भी नहीं चला सकती थी क्योंकि फ़ैन की आवाज़ आ जाती थी। फिर मैंने सोचा क्यों ना माइक लिया जाए, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बोया का वायरलेस माइक का review. ये है मॉडल वी वाई वी वन। अरे इतनी बकबक ही करती रहूँगी या फिर मैं अनबॉक्सिंग भी करूँगी, तो चलो पहले ना इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले बता देते हैं कि ये मैंने लिया मंगाया है अमेजोन से। इसका प्राइस क्या है वो भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगी। और हाँ, एक मुझसे गड़बड़ भी हो गई इस माइक को परचेज़ करते समय, क्या गड़बड़ हुई वो मैं आगे आगे आपको ज़रूर बताऊंगी, तो वो गलती आप बिल्कुल भी मत करना, ठीक है। तो चलो फटाफट से इस माइक के बारे में बता देते हैं। ये है बोया का ultra compact two point four G H wireless microphone system, made for iPhone and iPad. अगर आपके पास आईफोन है तो आप इस वायरलेस boya mic को ले सकते हैं। ऑडियो की बात करें तो इसकी ऑडियो भी बहुत ही अच्छी है, प्रोफेशनल ऑडियो सॉल्यूशन है। सबसे पहले हम आपको ये माइक दिखा दें तो इस तरह से ये आपको मिलेगा, एक माइक मिलेगा और इस डुअल माइक भी आते हैं, वो आपको थोड़े इसके प्राइस थोड़ा बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो ये मैंने सिंगल वाला ऑर्डर किया क्योंकि मुझे डुअल की इतनी ज़रूरत नहीं थी। तो इस तरह से आपको पीछे एक क्लिप मिलेगी, ये रोटेट हो जाती है चारों तरफ से और इसको आप अपने कॉलर में लगा लीजिए। अगर आप इंडोर शूट करते हैं तो उसके लिए तो ये बहुत ही अच्छा है, क्योंकि बाहर जब हम शूट करते हैं तो बहुत ज़्यादा नॉइस होता है, है ना। बाकी मैंने सब कुछ स्क्रीन पर मेंशन किया हुआ है, आप देख सकते हैं सब कुछ मैंने। यहाँ पर आपको एक छोटा सा स्विच मिलेगा, यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, तो एक लाइट जलेगी। फिर आप अपने मोबाइल में इसको कनेक्ट कर लीजिए, कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ अपने ये ये इसको जो ये दिया गया है इस इसी को आपको अपने मोबाइल में लगा लेना है और बस आपका जो माइक है वो कनेक्ट हो जाएगा। कुछ भी आपको ज़्यादा नहीं करना, बाकी सब कुछ मैंने स्क्रीन पर मेंशन किया हुआ है, आप देख सकते हैं। इंडोर और आउटडोर दोनों के लिए ये बेस्ट माइक है। इसमें है omni direction sound pickup, type C charging port है इसमें, और 50 वायरलेस ट्रांसमिशन है इसमें, और 9 घंटे तक इसकी जो बैटरी बैकअप है वो रहेगा। माइक्रोफोन म्यूट कंट्रोल है, और अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा नॉइस हो रहा है तो उसका भी सिस्टम इसमें दिया गया है। यहाँ पर से एक आप बटन है उसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे और बस जो नॉइस होगा वो नहीं आएगा आपका। और यहाँ पर एक डेटा केबल भी आपको मिल जाएगी, तीन चीज़ें आपको मिलेंगी। इसकी जो प्राइस है वो है दो हज़ार तीन सौ नब्बे रुपये, और अगर आपको डुअल वाला चाहिए तो उसका प्राइस थोड़ा सा बढ़ जाएगा। तीन सौ साठ रोटेटिंग बैक क्लिप भी है, हाई परफॉर्मेंस नॉइस रिजोल्यूशन भी है, ऑटोमेटिक पेयरिंग भी है इसमें। तो ये बोया का माइक बहुत अच्छा है आउटडोर इंडोर दोनों के लिए। और हाँ, सबसे पहले मैं बता दूँ, अगर आप इस माइक को ऑनलाइन मंगाते हैं ना तो एक बात को आप विशेष ध्यान रखिएगा, कि इसमें जो आईफोन और आईपैड वाला सिस्टम है वो ना हो। अगर आपको अपने स्मार्टफोन के लिए चाहिए तो आप वो देख कर ही लीजिएगा। मुझसे ये गलती हुई क्योंकि मैंने देखा नहीं, मेरे पास स्मार्टफोन है। अदर स्मार्टफोन में ये कनेक्ट नहीं होगा, ये सिर्फ आईफोन के लिए और आईपैड के लिए। अगर आपको स्मार्टफोन के लिए चाहिए अपना तो आप बी टेन ले सकते हैं। मैंने फिर से ऑर्डर किया है बी टेन, जो कि मेरे फ़ोन के लिए सही रहेगा। ये मेरे फ़ोन में कनेक्ट नहीं हुआ, ये मुझसे बहुत बड़ी गलती होगी। आपके पास आईफोन है तो आप इस माइक को ले सकते हैं, बेस्ट है ये माइक।